मंगलवार को वन मंत्री मोहमत अक्बर ने प्रेस्वारता में कहा कि 24 वे अखिल भारती वन खेल मोहस्तव का 25 दियुसी आयुजन 9 जन्वरी से 13 जन्वरी तक रायपूर इस्ति विवेकानंद स्टेडियम कोटा में मुख्य मंत्री भूपेश बगल के हातों उदगाडन कर प् स्टार के लगभग 2400 पूरुष एवं महिला खिलाडी भारती वन सेवा राजिवन सेवा के अधिकाली कर्मचारी भाग लेंगे आपको बता दें इस प्रतियोगीता में 23 खेलों का आयुजन किया जा रहा है जिसमें एफ्लेंटिक्स, बैडमिंटन, बॉस्केटबॉल, बिलियार्ट्स, स्क्रूनर, ब्रीज, केरम, चेस, क्रिकेट, साइकलिंग, फुटबॉल, गोल्फ, हौकी, कवड़ी, लॉन टेनिस, तेराकी, टेबल टेनिस, बॉलीबॉल, वेटलिफ्टिंग एवं रसाकरसी जिसे अन्य खेल भी 9 जनवरी से 13 जनवरी तक खेले जाएंगे केंद्री वन परियावरण, एवं जलवायू परिवरतन मंत्री, डॉक्टर, हर्श वर्धन, वन मंत्री पंजाब, वन मंत्री बिहार, भारती वन सचीव, भारस सरकार और पूर्व क्रिकेटर, वी वी एस लक्षमन शामिल होंगे और अखिल भारती वन खेल प्रतियोगिता में देश भर से करीब धाई हजार लोग यहाँ पर जो खिलाडी हैं, वो यहाँ पर आयोजन में सम्मिलित होने के लिए आएंगे इस परदा चलेगी नौ तारिक से लेके तेड़ा तारिक तक और नौ तारिक को चार वजे कोटा के स्टेडियम में इसका उद्गाटान मानी मुख मंत्वी भुपेज बगिल जी करेंगे साथ में वन इवाम परियावरन मंत्री डाक्टर हर्च वर्धन उसमें उपस्तित रहेंगे पंजार मंत्री बिहार इवाम क्रेडर सासन इवाम विभिन राजु के वन प्रमुक सहिन भार्थी क्रिकेट टीम के पूर्शदा स्री वी वी एस लक्षमन भी सामिल होंगे इस कार्क्रम में सम्हिलित रहेंगे इस कार्क्रम में उन्तिष प्रदेश साथ केंदर सासित प्रदेशों वानिकी एवं जय वानिकी जय संब्स्ति लगखग 2400 पुरुसेमा महिला के प्रतिभागी इसमें हिस्टा नेंगे ड्री एक जय सब्सक्राइब कर्देश वानिकी वानिकी आटा मुझेश प्रदेश लगए